यह अभिनव मानव प्रजा सृष्टि द्वैता में लगी निरंतर ही, वर्णों की करती रहे वृष्टि, अनजान समस्याएँ गढ़ती, रचती हो अपनी ही विनष्टि। कोलाहल कलह अनंत चले, एकता नष्ट हो बढ़े भेद, अभिलषित वस्तु तो दूर रहे, हाँ मिले अनिच्छित दुख खेद। हृदयों का हो आवरण सदा, अपने वक्षस्थल की जड़ता, पहचान सकेंगे नहीं परस्पर, चले विश्व गिरता पड़ता। सब कुछ भी हो यदि पास, भरा पर दूर रहेगी सदा तुष्टि, दुख देगी यह संकुचित दृष्टि। नमस्कार, भारतवाणी से मैं कविता स्वागत करती हूँ आप सबका। महाकवि जयशंकर प्रसाद रचित उनके महाकाव्य कामायनी पर आधारित मेरी इस श्रृंखला की इक्यावनवीं कड़ी में। आहत हैं काम मनु के कृत्य को लेकर। निर्दयी निर्मोही मनु छोड़ जो आए हैं श्रद्धा को, केवल अपने स्वार्थ के कारण। काम के लिए ये बिछोह उनका अपना भी है, अपनी प्रेयसी अपनी संगिनी रति से बिछोह का दुख। तो सब सीमाएँ तोड़ अपनी, तो अब काम का कोमल प्रेममय आलाप बदल गया है कठोर श्राप में मनु के लिए। काम के उस श्राप से केवल मनु ही प्रभावित नहीं हुए हैं, अपितु मनु की आने वाली पीढ़ियां भी श्रापित हो गई हैं। जिस सृष्टि का निर्माण मनु ने अभी किया भी नहीं है, उसकी प्रजा को, उसकी शासन व्यवस्था को काम के अभिशाप से ही होकर गुजरना है। और अभी रुका नहीं है काम की वाणी का वो कठोर प्रवाह। बहुत कुछ है अभी मनु को सुनना। कहते हैं, यह अभिनव मानव प्रजा सृष्टि द्वैता में लगी निरंतर ही, वर्णों की करती रहे वृष्टि। अनजान समस्याएँ गढ़ती रचती हो अपनी ही विनष्टि। कोलाहल कलह अनंत चले, एकता नष्ट हो बढ़े भेद। अभिलषित वस्तु तो दूर रहे, हाँ मिले अनिच्छित दुख खेद।
हृदयों का हो आवरण सदा अपने वक्षस्थल की जड़ता। पहचान सकेंगे नहीं परस्पर, चले विश्व गिरता पड़ता। सब कुछ भी हो यदि पास भरा पर दूर रहेगी सदा तुष्टि, दुख देगी यह संकुचित दृष्टि। अपने श्राप को आगे बढ़ाते हुए काम कहते हैं मनु से कि तुम जिस मानव जाति का निर्माण करना चाहते हो, अभिनव मानव प्रजा सृष्टि जो तुम करना चाहते हो, जिसका दायित्व तुमने अपने कंधों पर लिया है, मेरे श्राप से उसमें कभी एकता न हो। वह द्वैत बुद्धि रखकर सदा बंटी रहे। द्वैत बुद्धि अर्थात एकता का एक विरोधी भाव, परस्पर भिन्न होने का भाव, मतलब वो हमेशा आपस में एक दूसरे से एक विरोध के नाते में बने रहें, लड़ते रहें, झगड़ते रहें, जहाँ निरंतर वर्णों की वृष्टि होती रहे, अर्थात अलग-अलग वर्णों की, कुलों की, नई-नई जातियों की वर्षा होती रहे, कभी शांत न रह सकें जो नित्य अपने लिए अनजानी नई-नई उलझने, समस्याएँ गढ़ते रहें, रचते रहें, उत्पन्न करते रहें और उसके कारण स्वयं अपने विनाश को आमंत्रित किए रहें, अपनी विनष्टि के स्वयं ही कारण बने रहे। आपसी झगड़ों के कारण कभी अंत न होने वाला वो कलह, कोलाहल, वो शोरगुल होता रहे, उनमें एकता का भाव मिट जाए और फूट बढ़ती रहे। अभिलषित वस्तु तो दूर रहे, अपनी मनचाही वस्तु ना मिले उन्हें कभी, जिससे कि वे प्रसन्नता का अनुभव करें, बल्कि उसके स्थान पर अनचाहे, अनिच्छित दुख पहुंचाने वाले कष्ट निरंतर मिला करें। वक्षस्थल सख्त होता है, उसके नीचे हृदय होता है जो भावों का केंद्र होता है, प्रेम आदि भावों का स्थान होता है हृदय। तो श्राप देते हैं काम की कठोर छाती जो है वो मन पर एक पर्दा बन के पड़ी रहे। तात्पर्य है कि प्रजा के हृदयों में परस्पर प्रेम, सहानुभूति, ममता आदि भावों का संक्रमण ही ना हो पाए, क्योंकि वो हृदय से बाहर आएँगे तब तो एक दूसरे से प्रेम प्राप्त करेंगे, लेकिन एक कठोर आवरण छाती का, वक्षस्थल का उस प्रेम पर पड़ा रहे। लोग घनिष्ठ संबंधी होने पर भी स्वार्थ भावना और द्वेष भाव के कारण एक दूसरे को पहचाने तक नहीं, ना पहचानने का बहाना बनाकर मुंह मोड़ लिया करें। और इस प्रकार परस्पर घृणा, द्वेष और असहयोग के कारण ये संसार कभी अवनति और कभी उन्नति करता हुआ चलता रहे, गिरता पड़ता उठता खड़ा होता निरंतर।
लोगों के पास धन धान्य वस्त्र आदि सभी अपेक्षित वस्तु रहने पर भी उन्हें कभी संतोष न मिले। और अधिक और अधिक संग्रह करने की कामना बनी रहे, यत्न करते रहें उसके लिए और दुखों को आमंत्रित करते रहें अपने जीवन में। इस प्रकार की स्वार्थ भरी ये संकुचित दृष्टि, एक संकुचित विचारधारा उन्हें सदा कष्ट में बनाए रखे। यहाँ पे कवि ने एक सामाजिक दर्शन प्रस्तुत किया है जो हमारे वर्तमान समाज से बहुत मिलता जुलता है। तो मनु की इस कहानी के कथानक में मनु के चरित्र को उन्होंने कारण बना दिया है वर्तमान सामाजिक दशा का। जो वर्तमान हमारा है वही है मनु का श्रापित भविष्य, जिसका कारण है उनका वो अतीत जिसमें उन्होंने लिखी श्रद्धा की आंसुओं की कहानी। अनवरत उठे कितनी उमंग, चुंबित हो आँसू जलधर से, अभिलाषाओं के शैल श्रृंग, जीवन नव हाहाकार भरा हो, उठती पीड़ा की तरंग, लालसा भरे यौवन के दिन, पतझड़ से सूखे जाएँ बीत, संदेह नए उत्पन्न रहे उनसे संतप्त सदा सभीत। फैलेगा स्वजनों का विरोध, बनकर तम वाली श्याम अमा। दारिद्र्य दलित बिल खाती हो यह शस्य श्यामला प्रकृति रमा। दुख नीरद में बन इंद्रधनुष, बदले नर कितने नए रंग। बन तृष्णा ज्वाला का पतंग। अनवरत उठे कितनी उमंग, चुंबित हो आँसू जलधर से, अभिलाषाओं के शैल श्रृंग। जीवन नव हाहाकार भरा हो, उठती पीड़ा की तरंग। लालसा भरे यौवन के दिन, पतझड़ से सूखे जाएँ बीत। संदेह नए उत्पन्न रहें, उनसे संतप्त सदा सभीत। फैलेगा स्वजनों का विरोध, बनकर तम वाली श्याम अमा। दारिद्र्य दलित बिलखाती हो यह शस्य श्यामला प्रकृति रमा। दुख नीरद में बन इंद्रधनुष, बदले नर कितने नए रंग। बन तृष्णा ज्वाला का पतंग।
तो अपने श्राप के प्रवाह में आगे कहते हैं काम कि तुम्हारे ये नए प्रजातंत्र में, लोगों के हृदयों में जीवन को सुखी बनाने के लिए, विविध साधनों को प्राप्त करने के लिए हर समय अनवरत लगातार अनेकों उमंगें उठाकर और विलीन हो जाएँ। उनकी वो पर्वत की चोटियों के समान बहुत ऊँची ऊँची लेकिन सफल न होने वाली जो आकांक्षाएँ हैं, जो इच्छाएँ हैं, उनको उनके अपने आंसुओं के बादल अपनी लगातार वर्षा से चुंबित करते रहें, वर्षा से छूते रहें। तो इससे फिर उनके जीवन रूपी नाले अभावों के कारण नित्य नए हाहाकारों से गूंजते रहें और हृदय में वेदना की लहरें उठाते रहें। नई नई रंगीन सुख की कामनाएँ लिए उनके यौवन के दिन निराशा में, पतझड़ के दिनों की भांति निराशा, उदासी और दुख में ही बीत जाए। उनके मन सदा भांति भांति की विपत्तियों की आशंकाओं से भरे रहें और उनसे वो डरते डरते अपना जीवन बिताएँ, सदा संतप्त सभीत संदेह से। स्वजनों के बीच परस्पर विद्वेष, विरोध, विद्रोह बना रहे और यही विद्वेष, यही परस्पर विरोध अंधकार भरी काली अमावस बनकर, अर्थात विपत्ति और घोर निराशा लिए बढ़ती रहे। यहाँ पे प्रसाद जी ने कहा है, तम वाली श्याम अमा। बात हो रही है अमावस्या की, और अमावस्या जो स्वयं यूँ भी काली होती है, उसके लिए उन्होंने उस कालिमा को और अधिक बढ़ाने के लिए उसके साथ साथ तम वाली, अंधेरे वाली, श्याम काली, वो उस अंधकार की अतिशयोक्ति दिखाना चाहते हैं इस प्रयोग से। कहते हैं कि इतनी अधिक निराशा भरी, घोर निराशा भरी रात स्वजनों के बीच विरोध बनकर तनी रहे, बनी रहे। और ये अन्न और तृण समूह से हरी भरी यानी शस्य श्यामला प्रकृति रूपी जो लक्ष्मी है, प्रकृति रमा, उसके लिए भी यहाँ पे एक विरोधी भाव प्रयोग किया है कवि ने कि दारिद्र्य दलित बिल खाती हो। लक्ष्मी जो धन की देवी है, लेकिन उस धन की देवी को भी यहाँ पे कवि ने दारिद्र्य दलित और बिलखती हुई बताया है। कहते हैं कि जो धरती शस्य श्यामला है, सदा हरी भरी रहती है, अन्न की धन धान्य की कमी नहीं रहती जहाँ, वही प्रकृति रूपी लक्ष्मी तुम्हारे काल में दरिद्र हो जाए। गरीबी की मारी शून्य होकर फूट फूट कर रोया करे। मनुष्य दुख रूपी बादलों के बीच इंद्रधनुष के समान कई रंग रूप धारण करे, अर्थात अपने रंग बदलता रहे, एक सा न रहे। ये इंद्रधनुष की उपमा के बजाय इसे यदि गिरगिट कहा जाए तो ज़्यादा सही होगा, काम के श्राप के अनुरूप होगा। तात्पर्य यह है कि जैसे बादलों में इंद्रधनुष सतरंगी रूप धारण करता है, इसी प्रकार मनुष्य भी विपत्तियों का मारा लालच रूपी आग की लपट का परवाना बनकर लोभ के वश में होकर अनेकों भले बुरे काम करे। बन तृष्णा ज्वाला का पतंग। वह प्रेम न रह जाए पुनीत, अपने स्वार्थों से आवृत हो मंगल रहस्य सकुचे सभीत। सारी संस्कृति हो विरह भरी, गाते ही बीते करुण गीत। आकांक्षा जल निधि की सीमा हो, क्षितिज निराशा सदा रक्त। तुम राग विराग करो सबसे, अपने को कर शतशः विभक्त। मस्तिष्क हृदय के दो विरुद्ध, दोनों में हो सद्भाव नहीं। वह चलने को जब कहे कहीं तब हृदय विकल चल जाए कहीं। रोकर बीते सब वर्तमान, क्षण सुंदर अपना हो अतीत। पेंगों में झूले हार जीत। वह प्रेम न रह जाए पुनीत, अपने स्वार्थों से आवृत्त हो मंगल रहस्य सकुचे सभीत। सारी संस्कृति हो विरह भरी, गाते ही बीते करुण गीत। आकांक्षा जलनिधि की सीमा हो, क्षितिज निराशा सदा रक्त। तुम राग विराग करो सबसे, अपने को कर शतशः विभक्त। मस्तिष्क हृदय के हो विरुद्ध, दोनों में हो सद्भाव नहीं। वह चलने को जब कहे कहीं, तब हृदय विकल चल जाए कहीं। रोकर बीते सब वर्तमान क्षण, सुंदर अपना हो अतीत, पेंगों में झूले हार जीत।
कहते हैं आगे कि मित्रों और पति पत्नी के बीच में जो रहने वाला प्रेम संबंध है, वो पुनीत न रह जाए, उसमें पवित्रता न रह जाए, वो अंतरंग संबंध भी छल कपट से भरा हो जाए। उनके मन में छिपी कल्याण की, प्रेम की भावना डरी हुई सी संकुचित हो जाए। अर्थात एक दूसरे की भलाई की भावना उनके मन में भी न रहे। यद्यपि वो प्रेमी हैं, पति पत्नी हैं, लेकिन फिर भी स्वार्थ से भरे रहे। या प्रेमियों का मिलन न हो, सारा संसार विरह से संतप्त रहे, सारी संस्कृति हो विरह भरी, और सारा जीवन मनुष्य का शोक गीत गाते गाते ही बीत जाए, कभी मिलन की घड़ी आए ही नहीं। लोगों की इच्छाओं का समुद्र सदा निराशा रूपी क्षितिज की लालिमा से रंगा रहे। आकांक्षा जलनिधि, इच्छाएँ तो होंगी और इच्छाएँ जलनिधि के समान होंगी, समुद्र से भी बड़ी, लेकिन वो पूरी नहीं होंगी और वो क्षितिज सदा निराशा के रक्त से रंगा रहेगा। तात्पर्य यह है कि जैसे सायंकाल के समय समुद्र के पानी में अंतरिक्ष की लाली प्रतिबिंबित होने से वो पानी लाल लाल दिखाई देता है, ऐसे ही प्रेमियों के मन में भरी कामनाएँ निराशा में बदल जाएँ। मनुष्यों में परस्पर इस प्रकार विघटन हो, इस प्रकार विवाद हो, विरोध हो कि समाज गुटों में बट जाए, शतशः विभक्त यानी सैकड़ों टुकड़े हो जाएँ इस समाज के, और फिर उनमें परस्पर मेलजोल के स्थान पर घृणा के भाव पनपते रहे। मस्तिष्क और हृदय में तालमेल न हो, विचार कुछ और कहें तो मन कुछ और, भावना कुछ और। जब मस्तिष्क हृदय को साथ चलने को कहे तो मन दुखी होकर कहीं और चल दे। लोगों का भूतकाल तो सुखमय हो, परंतु वर्तमान दुखी दुख से भर जाए। अतः सुखमय अतीत का स्मरण करके तथा कष्टों से भरे वर्तमान को देखकर लोग रो रो कर अपना जीवन बिताएँ। उनके जीवन की हार और जीत अनिश्चित सी रहे, एक ऐसे झूले में झूलती रहे जिसका कोई लक्ष्य नहीं। जैसे झूला झूलने में पैंग कभी आगे बढ़कर ऊपर उठती है तो कभी नीचे उतरकर पीछे चली जाती है। तो इसी प्रकार कभी हार होती है तो कभी जीत। मनुष्य का जीवन निश्चित रूप से एक रस नहीं हो पाता, किसी और नहीं हो पाता, किसी लक्ष्य तक नहीं पहुँच पाता।
संकुचित असीम अमोघ शक्ति, जीवन को बाधा मैं पथ पर ले चले भेद से भरी भक्ति। या कभी अपूर्ण अहंता में हो रागमयी सी महाशक्ति, व्यापकता नियत प्रेरणा बन अपनी सीमा में रहे बंद। सर्वज्ञ ज्ञान का क्षुद्र अंश विद्या बन कर कुछ रचे छंद। कर्तृत्व सकल बन कर आवे नश्वर छाया सी ललित कला। नित्यता विभाजित हो पल पल में, काल निरंतर चले ढला। तुम समझ ना सको बुराई से शुभ इच्छा की है बड़ी शक्ति। हो विफल तर्क से भरी युक्ति। संकुचित असीम अमोघ शक्ति, जीवन को बाधामय पथ पर ले चले भेद से भरी भक्ति। या कभी अपूर्ण अहंता में हो रागमयी सी महाशक्ति, व्यापकता नियत प्रेरणा बन अपनी सीमा में रहे बंद। सर्वज्ञ ज्ञान का क्षुद्र अंश विद्या बनकर कुछ रचे छंद। कर्तृत्व सकल बनकर आवे नश्वर छाया सी ललित कला। नित्यता विभाजित हो पल पल में, काल निरंतर चले ढला। तुम समझ ना सको बुराई से शुभ इच्छा की है बड़ी शक्ति, हो विफल तर्क से भरी युक्ति। कहते हैं कि तुम्हारी इस नई सृष्टि में मनुष्य बहुत ही सीमित, बहुत ही संकुचित सा दृष्टिकोण रखकर सामने, अर्थात केवल अपने स्वार्थ के लिए अनंत और व्यर्थ न जाने वाली यानी अमोघ शक्ति का संग्रह करता रहे। वास्तव में ऐसी शक्तियों का प्रयोग तो समाज के लिए होता है, अपने लिए तो होता ही नहीं, लेकिन ये श्राप है काम का। तात्पर्य यह है कि उसका उपयोग व्यापक हित में न हो। धन संचय से स्थूल बन जाने से मनुष्य की अभिरुचि उसके जीवन को एक ऐसे संकीर्ण, एक ऐसे बाधामय पथ की ओर ले चले जिस पर विकास में रुकावट ही होती रहे। मनुष्य कभी अपना और समाज का विकास कर ही ना पाए। अर्थात मनुष्य सामाजिक एकता पर विश्वास न रखकर भेद बुद्धि में रुचि रखे। ऐसा करके वो विकास में बाधा के कारण उपस्थित करेगा।
लोगों में विघटन पैदा करेगा, विरोध पैदा करेगा, विवाद उत्पन्न करेगा, या महान न होने पर भी वैसा होने का मिथ्या अहंकार करने में प्रवृत्त हो जाएगा। इस प्रकार दैववशात अर्थात भाग्य के कारण उसके व्यक्तित्व का व्यापक होना रुक जाएगा। उसका व्यक्तित्व एक बहुत ही संकुचित दायरे में ही बंद कर रह जाएगा। लोग पूर्ण ज्ञान प्राप्त करके सर्वज्ञ बनने के स्थान पर ज्ञान का बस थोड़ा सा भाग पाकर मान लेंगे कि उन्होंने सारी विद्या पढ़ ली, शैलो नॉलेज, और उसके अभिमान में कुछ पद रच कर बस कवि बनने का यत्न किया करेंगे। चित्रकला, मूर्तिकला आदि ललित कलाओं की नाशवान कांति सी, अर्थात सामान्य सी, सामान्य रूप जो कहते हैं कि शीघ्र ही नष्ट हो जाए, पूर्ण रचना संभव ही न हो। भाव यह है कि लोग सामान्य सी ललित कला का प्रदर्शन करके उसी को पूर्ण कलाकृति मान लेंगे। नित्य कभी न मिटने वाले को कहते हैं, परंतु कोई नित्य रहे ही नहीं। किसी का अनिष्ट चाहने के स्थान पे भलाई की कामना करना ही उत्तम है, लेकिन लोगों को यह समझाने पर भी समझ में ना आए और विवेचन के साथ किए गए सब उपाय निष्फल हो जाए, हो विफल तर्क से भरी युक्ति। यहाँ पे साफ प्रकट होता है कि कवि ने अपने युग की स्थिति को देखकर उसे ही काम से अभिशप्त रूप में प्रस्तुत किया है। जो स्थिति हमारी है उसका कारण काम का श्राप, और जिसका कारण बनाया उन्होंने मनु को। जीवन सारा बन जाए युद्ध, उस रक्त अग्नि की वर्षा में बह जाए सभी जो भाव शुद्ध। अपनी शंकाओं से व्याकुल तुम अपने ही होकर विरुद्ध, अपने को आवृत किए रहो, दिखलाओ निज कृत्रिम स्वरूप। वसुधा के समतल पर उन्नत चलता फिरता हो दंभ स्तूप। श्रद्धा इस संस्कृति की रहस्य व्यापक विशुद्ध विश्वासमयी, सब कुछ देकर नवनिधि अपनी तुमसे ही तो वह छली गई। हो वर्तमान से वंचित तुम अपने भविष्य में रहो रुद्ध, सारा प्रपंच ही हो अशुद्ध। तो आगे कहते हैं, काम के जीवन सारा बन जाए युद्ध, उस रक्त अग्नि की वर्षा में बह जाएँ सभी जो भाव शुद्ध। अपनी शंकाओं से व्याकुल तुम अपने ही होकर विरुद्ध, अपने को आवृत किए रहो, दिखलाओ निज कृत्रिम स्वरूप। वसुधा के समतल पर उन्नत चलता फिरता हो दंभ स्तूप। श्रद्धा इस संस्कृति की रहस्य व्यापक, विशुद्ध, विश्वासमयी, सब कुछ देकर नवनिधि अपनी तुमसे ही तो वह छली गई। हो वर्तमान से वंचित तुम, अपने भविष्य में रहो रुद्ध, सारा प्रपंच ही हो अशुद्ध। आगे कहते काम कि तुम्हारे नवनिर्मित मानव समाज का सारा जीवन युद्ध बन जाए, संघर्षमय बन जाए। उसमें बहने वाले खून और अग्नि से लोगों के हृदयों में स्थित प्रेम, ममता आदि के भाव भी सब बह जाएँ। अर्थात लोगों के पारस्परिक कलह और वैर भाव के कारण नित्य खून खराबा होता रहे, युद्ध होते रहे, उनमें प्रेम आदि भावों का लोप हो जाए सदा के लिए। तुम लोग अर्थात तुम्हारी संतान परस्पर संदेह करके अपने ही विरोधी बन जाए, अपने हृदयों में संदेह और अविश्वास का भाव भरकर बाहर से बनावटी सौहार्द से अपने वास्तविक यथार्थ रूप को छिपाए रखें और अपना सब कृत्रिम बनावटी बंधुता का रूप लोगों को दिखाते रहें। इस प्रकार इस पृथ्वी पर मनुष्य एक झूठे अहंकार, एक मिथ्या अहंकार के मूर्तिमान रूप में ऐसे घूमे जैसे कि वह चलता फिरता अहंकार का एक कोई ऊँचा स्तंभ हो। श्रद्धा इस संसार का मूल तत्व है, जो संपूर्ण प्राणियों और सृष्टि भर में व्याप्त है। वह छल कपट आदि विकारों से रहित है और विश्वास का स्वरूप है। तुमको उसने नौ निधियों या खजानों के समान बहुमूल्य अपना सर्वस्व, प्रेम, ममता, दया, विश्वास, अपना शरीर सब कुछ अर्पित कर दिया, परंतु तुमने उसके साथ ही कपट का व्यवहार किया। तुमसे ही तो वह छली गई। इसका परिणाम तुम्हें भोगना होगा। तुम अपने वर्तमान में किसी प्रकार के सुख, सफलता आदि को प्राप्त नहीं कर पाओगे। केवल भविष्य की आशा पर ही आश्रित रहोगे। तुम्हारे सारे ही समाज का ढांचा विकृत हो जाएगा। तुम्हारे रचे सारे प्रपंच में, सारी सृष्टि में एक अशुद्ध भाव बसा रहेगा।
यहाँ पे स्तूप शब्द आया है तो स्तूप बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए एक ऐसे स्तंभ हैं जिनकी नींव में बुद्ध या और बौद्ध आचार्यों की अस्थियाँ या अन्य स्मृति शेष रखे जाते हैं। ये ऊँचे और स्थापत्य कला के आदर्श माने जाते हैं। इस पद में श्रद्धा के आंतरिक गुणों के रूप में स्वयं उसका आध्यात्मिक स्वरूप प्रस्तुत किया गया है। इसके द्वारा दिखाया गया है कि मानव समाज का मूल आधार श्रद्धा या पारंपरिक विश्वास है। यदि वह न रहे तो समाज का यह तंत्र नहीं चल सकता। पुनः छली के साथ यदि छल किया जाए तो किसी अंश में वह क्षम्य हो सकता है, पर साक्षात विश्वास की प्रतिमा के साथ छल तो अक्षम्य अपराध है। तुम जरा मरण में चिर अशांत, जिसको अब तक समझे थे सब, जीवन में परिवर्तन अनंत, अमरत्व वही भूलेगा, तुम व्याकुल उसको कहो अंत। दुखमय चिर चिंतन के प्रतीक, श्रद्धा वंचक बनकर अधीर, मानव संतति ग्रह रश्मि रज्जु से भाग्य बाँध पीटे लकीर। कल्याण भूमि यह लोक, यही श्रद्धा रहस्य जाने न प्रजा। अतिचारी मिथ्या मान इसे, परलोक वंचना से भर जा। आशाओं में अपने निराश, निज बुद्धि से रहे भ्रांत, वह चलता रहे सदैव श्रांत। तुम जरा मरण में चिर अशांत, जिसको अब तक समझे थे सब जीवन में परिवर्तन अनंत। अमरत्व वही भूलेगा तुम व्याकुल उसको कहो अंत। दुखमय चिर चिंतन के प्रतीक, श्रद्धा वंचक बनकर अधीर। मानव संतति ग्रह रश्मि रज्जु से भाग्य बाँध पीटे लकीर। कल्याण भूमि यह लोक यही श्रद्धा रहस्य जाने न प्रजा। अतिचारी मिथ्या मान इसे परलोक वंचना से भर जा। आशाओं में अपने निराश निज बुद्धि से रहे भ्रांत, वह चलता रहे सदैव श्रांत।
तो काम मनु के साथ साथ संपूर्ण मानव जाति को अभिशप्त कर रहे हैं। आगे कहते हैं कि तुम मानव वृद्धावस्था और मृत्यु के फेर में, जरा मरण में चिर अशांत रहो, यानी सदा शांति से दूर रहो। आज तक जिस अमरता को सब लोग जीवन में पुनः कभी समाप्त न होने वाला अवस्था का बदलाव माना करते थे, लेकिन अब वह अमरता सदा के लिए विस्मृत हो जाएगी। भूल जाओ कि तुम कभी अमर थे या तुम आगे भी अमर होगे। उसको अब तुम जीवन का अंत कहकर पुकारोगे। तात्पर्य यह है कि मनुष्य जीवन की जो तीन अवस्थाएँ मानी जाती हैं, बाल्य, यौवन और वार्धक्य, वृद्धावस्था, ये अवस्थाएँ एक का अंत होने पर दूसरी आती है। मनुष्य देव बनकर अन्य अवस्था को प्राप्त करता है, जिसे अमरत्व कहते हैं। अन्य अवस्थाओं की भांति उसका अंत नहीं होता, लेकिन काम कहता है कि उस अमरता को भूलकर उसे अब तुम जीवन की समाप्ति मानोगे। मनु देव जाति से संबंध रखते थे, इसीलिए वे अमर थे, पर उनकी संतान अमर न होकर वार्धक्य यानी वृद्धावस्था का और मृत्यु का कष्ट भोगेगी। तो हे मनु, तुम इस जीवन को सदा दुखमय मानने वाले हो और इस प्रकार दुखवाद के सूचक हो। चंचल प्रकृति और श्रद्धा को ठगने वाले हो तथा संसार की अनित्यता मानकर श्रद्धा विश्वास पर आस्था नहीं रखते हो। अब तुम्हारी संतान जो मानव कहलाएगी, अपने पुरुषार्थ पर विश्वास न करके अपने दैव को, यानी अपने भाग्य को ग्रहों की किरण रूपी रस्सी से बांधकर बस यही सोचा करेगी कि मेरी तो ग्रह दशा ठीक नहीं है, भाग्य इसलिए अनुकूल नहीं है, यही रट लगाया करेगी। तुम्हारे राज्य की जनता श्रद्धा के वास्तविक गूढ़ अर्थ, यानी यह संसार ही पुरुषार्थ के द्वारा कल्याण को प्राप्त करने का स्थल है, इस सत्य को कभी जान ही नहीं पाएगी और इसको असत्य मानकर इसके विपरीत आचरण करके परलोक में यानी स्वर्ग में सुख प्राप्ति की आशा की भ्रांति अपने मन में पाल के रखेगी और उसके मन में यही बात घर कर लेगी सदा के लिए, और वो निराशा के कारण अपनी कोरी बौद्धिकता के बल पर आशाओं में भटकता रहेगा। वह जन्म और मृत्यु के पथ पर सदा थका हुआ श्रांत चलता रहेगा।
इस लोक को एवं इस योनि को प्राचीन ग्रंथों में कर्मभूमि कहा गया है। इसी जीवन में किए गए पुरुषार्थ से कल्याण और चिर शांति प्राप्त की जा सकती है। श्रद्धा यही उपदेश देती आई थी, उसे आत्मविश्वासमयी बताया गया है और ये कहा गया है, नहीं कल्याण कृत कश्चित दुर्गतिम तात गच्छति, अर्थात भलाई के लिए पुरुषार्थ करने का बुरा परिणाम नहीं होता। अनेक जन्म संसिद्धस्ततो याति पराम गतिम, एक मैं नहीं तो अनेक जन्मों में ही सही सफलता प्राप्त करके उत्तम दशा को प्राप्त कर सकते हैं। बस यही आस्था और दृढ़ विश्वास श्रद्धा का आशय है। लेकिन मनु ने न श्रद्धा पर विश्वास किया न उनके प्रेम पर। तो कैसे पनपता श्रद्धा के दृढ़ विश्वास और आस्था का फल। लेकिन अब जो फल पनपने वाला है वो है मनु के स्वार्थ का श्रापित फल। अभिशाप प्रतिध्वनि हुई लीन, नभ सागर के अंतस्थल में जैसे छिप जाता महामीन। मृदु मरुत लहर में फेनोपम तारागण झिलमिल हुए दीन। निस्तब्ध मौन था अखिल लोक, तंद्रालस था वह विजन प्रांत। रजनी तम पुंजी भूत सदृश मनुश्वास ले रहे थे अशांत। वे सोच रहे थे आज वही मेरा दृष्ट फिर बन आया, जिसने डाली थी जीवन पर पहले अपनी काली छाया। लिख दिया आज उसने भविष्य, यातना चलेगी अंतहीन। अब तो अवशिष्ट उपाय भी न, अब तो अवशिष्ट उपाय भी न। अभिशाप प्रतिध्वनि हुई लीन, नभ सागर के अंतस्थल में जैसे छिप जाता महामीन। मृदु मरुत लहर में फेनोपम तारागण झिलमिल हुए दीन। निस्तब्ध मौन था अखिल लोक, तंद्रालस था वह विजन प्रांत। रजनी तम पुंजी भूत सदृश मनु श्वास ले रहे थे अशांत। वे सोच रहे थे आज वही मेरा अदृष्ट फिर बनाया, जिसने डाली थी जीवन पर पहले अपनी काली छाया।
लिख दिया आज उसने भविष्य, यातना चलेगी अंतहीन, अब तो अवशिष्ट उपाय भी न। सारा दोष फिर एक बार मनु ने मढ़ दिया है काम पर ही। तो काम का श्राप समाप्ति की ओर है और काम के श्राप की समाप्ति पर हुई प्रतिक्रिया का वर्णन करते हुए कवि कहते हैं कि इस वचन के पश्चात उस शाप की वाणी की गूंज आकाश के बीच में उसी प्रकार लुप्त हो गई, जिस प्रकार किसी महासमुद्र में एक बड़ा मच्छ डुबकी लगाकर अदृश्य हो जाता है। नभसागर के अंतस्थल में जैसे छिप जाता महामीन। हल्की हल्की वायु की लहरों पर छाए फेनोपम तारागण, अर्थात झाग के समान तारे और नक्षत्र उदास से टिमटिमा रहे थे। सारा संसार नींद में सोया था। उस रात्रि के समय सर्वथा निश्चेष्ट, चुपचाप गहरी नींद में निस्तब्ध मौन, तंद्रालस विजन प्रांत। अर्थात वो निर्जन प्रदेश, वो सारस्वत प्रदेश के खंडहर, वे भी निद्रा में अलसाए हुए से दिखाई दे रहे थे। उस समय रात्रि के जमा हुए अंधकार के समान उसमें लेटे हुए मनु अधीर होकर लंबे लंबे सांस खींच रहे थे। रजनीतम पूंजीभूत सदृश मनु श्वास ले रहे थे अशांत। उस श्राप को सुनकर उन्होंने अपने मन में विचार किया कि हाय, आज वही काम पुनः मेरा दुर्भाग्य बनकर उपस्थित हुआ है। पहले भी उसने अपना श्रद्धा को प्राप्त करने का संदेश देकर अपना दुष्प्रभाव डाला था। आज उसने यह श्राप देकर मेरे भविष्य का निर्णय लिख दिया है कि मुझे कभी शांति नहीं मिल सकेगी। अब तो जो कष्ट मैं भोग रहा हूँ ये कभी समाप्त होगा ही नहीं, भोगते ही रहना होगा। पहले यत्न करके स्थिति के सुधार की कुछ आशा भी थी, लेकिन अब तो श्राप के कारण वो भी नहीं हो सकता। अब तो उसने भविष्य भी लिख दिया है। पहले तो मैंने निश्चय कर लिया था कि अपने अतीत से कुछ सीख के अपने वर्तमान को उससे बेहतर बनाऊंगा, फिर भविष्य में जो नवीन सृष्टि का सृजन करूंगा वो देव सृष्टि से भी बेहतर होगी। लेकिन अब तो स्थिति के सुधार की कोई आशा भी नहीं, अब तो श्राप के कारण वो संभव ही नहीं, कोई मार्ग नहीं रह गया है मेरे लिए। अब तो अवशिष्ट उपाय भी न, क्योंकि काम का श्राप तो फलित होकर ही रहेगा।
तो उसी अंधकार में मौन पड़े हैं, लेटे हैं मनु। सब सुखमय भविष्य की आशाएँ मिटा दी हैं काम के इस श्राप ने और भर दिया है उनके मस्तिष्क को भविष्य की आशंकाओं से। धीरे धीरे सुबह होने को है। अब मनु के जीवन में आने वाला है एक नया सवेरा, लेकिन नया सवेरा जिसे हम मानते हैं उसमें एक सकारात्मक ऊर्जा भरी होती है नए सवेरे में, लेकिन शायद मनु का आने वाला नया सवेरा नया नहीं है। इसमें भरी हुई है काम के श्राप की नकारात्मकता, जिसका कारण वो स्वयं है। लेकिन मनु स्वयं को दोषी मानते ही नहीं। उन्होंने श्रद्धा के मिलने का दोष भी काम पर रखा और अब श्रद्धा से बिछड़ने का या जो भी वर्तमान परिस्थिति उनके सामने है उसका दोष भी काम पर ही मढ़ दिया है। अब देखना है आगे कि जब सवेरा होगा, जब उठेंगे मनु, जब चलेंगे उनके कदम आगे अपनी यात्रा पर, तो वो किस ओर बढ़ेंगे, क्या होगा उनका अगला चयन, अगला पड़ाव। क्योंकि अब उनका कोई भी कर्म काम के श्राप से अछूता नहीं होगा। तो शीघ्र लौटूंगी आगे की कथा के साथ। प्रतीक्षा कीजिएगा, सुनते रहिए, चलते रहिए इस यात्रा में मेरे साथ अंत तक। जय शंकर, जय भारत।